तो क्या हाल है आप सभी की? उम्मीद करते हैं सब अच्छे होंगे, सब मज़े में होंगे अपने अपने घरों पर। तो देखिए, जैसे कि आपको पता है कि राजनीति बहुत ज़्यादा गंदी होती है। चोर का भरोसा, डकैत का भरोसा और यहाँ तक कि क्रिमिनल का भरोसा कर लेना, लेकिन कभी किसी राजनीतिज्ञ जो पॉलिटिशियन होता है उसका भरोसा मत करना, क्योंकि राजनीति इतनी ज़्यादा गंदी चीज़ है कि यहाँ पर लोगों को, पार्टियों को बर्बाद कर देती है। अभी तो आपको पता ही है कि महाराष्ट्र का मामला क्या है। महाराष्ट्र में NCP टूट गई है और इसके पीछे जिसका कारण सबसे अहम बताया जा रहा है वो है बीजेपी का, क्योंकि देखा जाए तो बीजेपी इससे पहले भी शिवसेना को दो फाड़ कर चुकी है और अब यहाँ पर NCP को भी कर दिया है। लेकिन यहाँ पर हम महाराष्ट्र के बारे में बात नहीं करेंगे, हम यहाँ पर करेंगे बिहार के बारे में बात। और यहाँ पर बिहार के बारे में ये बताया जा रहा है कि जिस तरह से बीजेपी ने यहाँ पर NCP और शिवसेना को तोड़ दिया है, चार हिस्सों में बना दिया है इन दो पार्टियों को, इसी तरह से यहाँ पर JDU भी टूटने वाली है या फिर वो अपने पाला बदलने वाले हैं, क्योंकि JDU यहाँ पर आरजेडी के साथ बिहार में सत्ता में है। लेकिन यहाँ पर ऐसा बताया जा रहा है कि यहाँ पर जो JDU है वो अपना पाला बदल सकती है या फिर उस पार्टी को भी तोड़ दिया जाएगा। आज इसके बारे में पूरी डिटेल के साथ बात करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर देना, वीडियो को चाहे लाइक करो डिसलाइक करो, लेकिन चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर देना। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो बात करते हैं मामला क्या है, उसके बारे में क्यों बात करें। तो देखिए, पिछले कुछ सालों में अगर कोई सा राज्य पॉलिटिकली अनस्टेबल रहा है तो वो नो डाउट महाराष्ट्र ही है। 2019 में महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव हुए थे और महाराष्ट्र में हमें चार पॉलिटिकल पार्टियों का ही डोमिनेंस देखने को मिलता है, बीजेपी, शिवसेना, NCP और कांग्रेस। महाराष्ट्र की पूरी राजनीति इन चारों पार्टियों के आसपास ही घूमती है। 2019 तक तो सब कुछ ठीक था, लेकिन कांग्रेस और NCP अलग अलग चुनाव लड़ रही थी, लेकिन बीजेपी और शिवसेना गठबंधन में चुनाव लड़ रही थी। 2019 के चुनाव में शिवसेना और बीजेपी का गठबंधन चुनाव जीत जाता है, लेकिन वहां पर सीएम की पोस्ट को लेकर मामला फंस जाता है, जिसमें शिवसेना बीजेपी से गठबंधन तोड़ देती है। शिवसेना का यहां पर यही मानना था बीजेपी से कि भाई हमें तो सीएम की पोस्ट चाहिए, वरना तो हम यहां पर गठबंधन में नहीं रहेंगे। तो इस वजह से यहाँ पर जो शिवसेना है वो बीजेपी के साथ गठबंधन से निकल गई और इसने यहाँ पर गठबंधन तोड़ दिया और महाराष्ट्र में कुछ समय के लिए राष्ट्रपति शासन लग जाता है। और फिर उसके बाद यहाँ पर विपरीत विचारधारा वाली तीन पार्टियों NCP, कांग्रेस और शिवसेना गठबंधन कर लेती है और शिवसेना से उद्धव ठाकरे सीएम बन जाते हैं। लेकिन राजनीति अभी ख़त्म नहीं हुई है। महाराष्ट्र की पॉलिटिकल टर्नमोइल की शुरुआत यहीं से ही हो जाती है, जिसमें शिवसेना के बहुत सारे एमएलए शिवसेना से बगावत करते हैं और शिवसेना टूट जाती है, जिससे एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र के सीएम बन जाते हैं बीजेपी की सहायता से। और उसके एक साल बाद अब यहाँ पर ठीक ऐसे ही हाल NCP का हुआ है, जो शरद पवार की पार्टी है। अब शरद शरद पवार के जो भतीजे हैं अजीत पवार, यहाँ पर अपने आठ एमएलए को लेकर चले गए और बीजेपी और एकनाथ शिंदे की सरकार थी उसमें शामिल हो गए। तो यहाँ पर हमें महाराष्ट्र में बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी देखने को मिल रही है और क्या क्या कब कब क्या क्या हो जाए कुछ नहीं पता किसी को। लेकिन महाराष्ट्र में ऐसा हुआ है। लेकिन एक्सपर्ट अब यहाँ पर ये भी कह रहे हैं कि जिस तरह महाराष्ट्र में दो पार्टियाँ टूट गई हैं, ठीक इसी तरह से बिहार में भी हो सकता है।
आप देख सकते हैं इंडिया टुडे का आर्टिकल है, Bihar heading for Maharashtra like political crisis, यानी कि बिहार जो है महाराष्ट्र की जैसी पॉलिटिकल क्राइसिस से गुजरने वाला है। Suspense over Nitish Kumar next view continue, यानी कि नीतीश कुमार का जो नेक्स्ट मूव है वो क्या होगा किसी को नहीं पता। और इसी चीज़ को देखते हुए यहाँ पर सस्पेंस दिखाया जा रहा है कि भाई यहाँ पर कुछ भी हो सकता है बिहार में। और इसी तरह से यहाँ पर हिंदुस्तान टाइम्स का आर्टिकल है, will there be a Maharashtra like situation in Bihar, what opposition leader says. तो यहाँ पर जो नीतीश कुमार की जो जनता दल यूनाइटेड है उसके कुछ एमएलए यहाँ पर नीतीश कुमार के जो फैसला था ना आरजेडी के साथ गठबंधन बनाकर बिहार की सरकार बनाना, उस फैसले से यहाँ पर जो जेडीयू के कुछ विधायक है वो नाराज़ हैं यहाँ पर। और इस वजह से यहाँ पर ऐसा ही हो सकता है जिस तरह से NCP टूटी, जिस तरह से शिवसेना टूटी, ठीक इसी तरह से यहाँ पर जेडीयू भी टूट सकती है। और इसी के साथ यहाँ पर वन इंडिया का भी आर्टिकल है, बहुत सारे न्यूज़ आउट आउटलेट में यहाँ पर दिखाया गया है। Will Bihar see Maharashtra like political turmoil? The recent political turmoil in Maharashtra, where the ruling Shiv Sena split and joined hands with the opposition BJP, has raised speculation that a similar situation may arise in Bihar. यानी कि बिहार में भी कुछ ऐसा ही हो सकता है, जिस तरह से शिवसेना टूटी, जिस तरह से NCP टूटी, ठीक इसी तरह से बिहार में यहाँ पर JDU टूट सकती है। और इतना ही नहीं बल्कि केंद्रीय मंत्री रामदास अठावले ने भी यहाँ पर यह कहा है कि जिस तरह से महाराष्ट्र में एक पार्टी टूटी है, ठीक इसी तरह से बिहार में JDU टूटेगी और यूपी में हो सकता है कि राष्ट्रीय लोकदल यहाँ पर एनडीए के साथ जुड़ जाए। और इसी के साथ लोक जनशक्ति पार्टी के चिराग पासवान ने भी कुछ ऐसा ही कहा है कि इसी को देखते हुए बिहार में सीएम नीतीश कुमार JDU के एमएलए जो है उनकी लगातार मीटिंग ले रहे हैं ताकि यहाँ पर गड़बड़ ना हो पाए। और इसी के साथ ही नीतीश कुमार के ऊपर अपनी गठबंधन सहयोगी आरजेडी की तरफ से भी दबाव आ रहा है कि तुम नेशनल पॉलिटिक्स में चले जाओ और बिहार की जो कमान है वो उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को दे दो। और वैसे भी नीतीश कुमार गठबंधन तोड़ने और बनाने के लिए बहुत ज़्यादा जाने जाते हैं। और इतना ही नहीं, नीतीश कुमार को इसी संदर्भ में पलटू राम भी कहा जाता है। और अपने ये आपने ये ज़रूर सुना होगा कि वो अक्सर ऐसा करते ही हैं कि कभी बीजेपी छोड़कर आरजेडी में चले जाएंगे तो कभी आरजेडी छोड़कर बीजेपी में चले जाएंगे। और ऐसा करके नीतीश कुमार काफ़ी लंबे समय से बिहार के सीएम बने हुए हैं। गठबंधन कोई भी हो, हमेशा नीतीश कुमार ही सीएम बनते हैं। और इसी के साथ ही 29 जून को अमित शाह बिहार गए थे, जहां पर अमित शाह ने एक भी कमेंट नीतीश कुमार के अगेंस्ट नहीं दिया है, जिससे कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि यहाँ पर नीतीश कुमार और बीजेपी के बीच कुछ पक रहा है। वरना आपको तो राजनीति के बारे में पता ही होगा, एक दूसरे की विरोधी पार्टियां हर दिन एक दूसरे को गालियां देती रहती है। लेकिन यहाँ पर अमित शाह आए और कुछ भी नहीं कहा नीतीश कुमार को और चले गए। ऐसा तो जल्दी से होता नहीं है। लेकिन सबसे पहले ये देख लेते हैं कि बिहार का गणित क्या कहता है, क्योंकि गणित के हिसाब से ही पूरा गुणा भाग किया जाता है कि किसकी सरकार रहेगी और किसकी जाएगी, किसकी टिकेगी और किसकी रहेगी। तो देखिए, नंबर्स का बहुत बड़ा मुद्दा है और नंबर ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर हम बिहार विधानसभा की सीटों को देखें तो बिहार में 243 विधानसभा की सीटें हैं, जिसमें सरकार बनाने के लिए 122 सीटें होना जरूरी है। 122 एमएलए आपके पास है तो आपकी सरकार बन जाएगी। और बीजेपी के पास इस समय 74 सीटें हैं, चौहत्तर सीटें हैं बीजेपी के पास। तो बीजेपी को सरकार बनाने के लिए कम से कम 48 सीटें चाहिए ताकि वो 122 का जो जादुई आंकड़ा है वो छू सके और अपनी सरकार बना सके। लेकिन अभी इस समय महागठबंधन में JDU है, आरजेडी है, कांग्रेस है और तीन वामपंथी पार्टियां भी हैं, जिससे गठबंधन के पास सीटों का आंकड़ा 160 के आसपास हो जाता है, 122 से बहुत ज़्यादा है ये। लेकिन पिछले महीने जीतन राम मांझी की पार्टी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा ने महागठबंधन से अपना समर्थन वापस ले लिया है, तो इस पार्टी के चार एमएलए सरकार से निकल गए हैं। लेकिन 160 एमएलए की सरकार में से अगर चार एमएलए निकल भी जाएँ तो सरकार के ऊपर कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। फ़र्क तो तब पड़ेगा जब यहाँ पर बीजेपी कुछ ऐसा करे जैसा बीजेपी ने महाराष्ट्र में किया था। बीजेपी ने महागठबंधन की तीन पार्टियों में से दो को तो पूरी तरह से ही तोड़ दिया था, NCP और शिवसेना। तो बीजेपी यहाँ पर JDU की किसी कमज़ोर कड़ी को साथ ले ले तो ऐसा हो सकता है। जिस तरह बीजेपी ने शिवसेना से एकनाथ शिंदे को चुना और उसको मुख्यमंत्री भी बना दिया, फिर NCP से अजीत पवार को चुना और उसको डिप्टी सीएम बना दिया, तो ठीक इसी तरह से ये गेम बीजेपी यहाँ पर खेल सकती है और बिहार सरकार को गिरा सकती है, बिहार सरकार को अपनी सरकार बना सकती है। और यहाँ पर इसको क्या करना होगा, सिर्फ एक कमज़ोर कड़ी ढूंढनी होगी JDU की, जो बहुत ज़्यादा नाराज़ हो सीधे सीएम नीतीश कुमार से, या फिर अपने एमएलए यहाँ पर ले जाए, बीजेपी में चले जाए, जिससे क्या होगा, JDU पूरी की पूरी तरह से टूट जाएगी। कुछ ऐसे यहाँ पर बीजेपी यहाँ पर JDU के साथ कर सकती है। अब देखते हैं ये आगे क्या होता है क्या नहीं, ये तो वक्त ही बताएगा। आई होप आपको सारी बातें समझ में आ गई होगी। अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो लाइक कर देना, वरना डिसलाइक कर देना, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। आपके एक सब्सक्रिप्शन से हमें आगे कंटेंट बनाने की मोटिवेशन मिलती है। Thank you for watching. I really appreciate your precious time. God bless you all. Now signing off.